आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीजो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाऊ डाउनलोड नाओ consumption करेंट हुगा हमें find out करना है यहां दे रखा है product of first three is 1001 अगर हम देखें कि इनका 101 आ रहा है तो वो first three है A into B into C A into B into C को multiply अगर हम करें तो आएगा हमारा 1001 अब 1001 देखें अगर prime numbers में तो prime numbers इसके multiplication में क्या होते हैं तो वो होते हैं 7 into 11 11 into 13 अगर हम इनको multiply करते हैं तो यह आता है 1001 compare करें अगर तो A square to क्या मिल जाएगा हमें 7 B square to 11 and C square to 13 यह value हो करें यहां से find out करें A, B, C की अब बोला गया है and that of the last three is 2431 last three that means A, B, C के अलावा B into C into D यह जो last three because 4 prime numbers से first three तो यह हो गए last three देखें तो B, C and D इनका product कितना आ रहा है 2431 so अगर find out करें कि value of D क्या होगी B और C की value क्या दे रखी 11 और 13 11 into 13 into D is close to 2431 B और C की value हमने रख दी यहां पर 11 into 13 कितना होगा 143 so D की value निकाले 2431 divide by 11 into 13 और 11 into 13 क्या होता है 143 okay so यह हो जाएगा हमारा यहां से D is close to इसको इससे divide करेंगे तो यह आएगा 17 और 17 भी हमारा इक prime number है okay so last prime number हमसे पूछा जाए क्या होगा तो last prime number हमारा होगा 17 यह हो जाएगा question का solution and answer of the question यहां D is close to आजाएगा 17 तो यह होंगे चारो प्राइम नंबर्स options में से हमारा यह वाला option करेक्ट हो जाएगा thank you Classics to 12 से लेके Need IIT जेही Means और Advanced के लेवल तक 10 मिलियन से जादा स्टुडेंट्स का भरोसा आज ही डाउनलोड करें डाउटने टाप यह WhatsApp कीजिए अपने डाउट 8444 चार्स उपर